Welcome to wow travels guys, मैं हूँ समर और आज का मेरा जो टॉपिक है वो है कि अगर आपका किसी agent ne passport rakh liya hai या कोई और पर्सन ने आपका passport जो है ज़ब्त कर लिया है तो कैसे आप आपका passport वापस आपको मिल सकता है, क्या आपको करना है, इस video में पूरा आपको details मिलेगा। तो मैं जल्दी से इस video को स्टार्ट करता हूँ। स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो, तो ऐसे वीडियोस मैं आपके लिए बनाता रहूँगा। तो जल्दी से इस video को स्टार्ट करते हैं। सो, अगर कोई भी agent आपका जो passport है वो रख लेता है, मैं अक्सर मुझे लोगों के कॉल आते हैं, वो बोलते हैं कि सर ये agent ने मेरा passport rakh liya hai, वो अभी दे नहीं रहा है, पैसे का demand कर रहा है, या अगर कोई हस्बैंड है तो वाइफ ने उसका passport rakh liya hai, किसी वाइफ ने उसके हस्बैंड का passport rakh liya hai. तो ऐसे केसेस मेरे पास काफ़ी आए हैं, उसी बेस के ऊपर मैं ये video बना रहा हूँ। तो जब ऐसे कभी कोई चीज़ होती है तो आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखना है और कैसे ये चीज़ को आप टैकल कर सकते हो। तो नंबर वन, अगर कोई agent ने आपका जो passport है वो रख लिया है, जैसे आपको किसी ने जॉब का प्रॉमिस किया, आपने उस बेस के ऊपर वो पर्सन के ऊपर ट्रस्ट करके आपने उसको passport दे दिया, आप कहीं और सिटी से हो, वो पर्सन कहीं और सिटी पे है, तो ये टाइम पे अगर पर्सन आपको बहुत ज़्यादा पैसे demand कर रहा है, आपको डाउट है, पहले तो जब भी आप कोई जॉब वगैरह के लिए जाते हो तो आपको पहले पैसे नहीं देना रहता। जब आपका वीज़ा आता है, आपको दिखता है, आपके passport पे लगता है, उसके बाद में ही जो है आप ये चीज़ को डील को सेटल करो। नहीं तो अक्सर ऐसे बहुत सारे फ्रॉड होते हैं जिसमें आपका वीज़ा के आ, बोल के आपको अच्छा खासा पैसा लूट लेते हैं और उसके बाद में आपको ब्लैकमेल करते हैं, आपका passport बोलते हैं कि हम रख लेंगे, आपको passport नहीं देंगे, जब आपका पूरा पैसा क्लियर होगा उसके बाद ही हम आपको passport देने वाले हैं। तो ऐसे टाइम पे दो चीज़ आप कर सकते हो, एक कि आप उनके नाम पे एक पुलिस कंप्लेंट कर सकते हो कि इस पर्सन ने मेरे को ये चीज़ प्रॉमिस किया और मेरा passport जो है रख ले रख लिया है और दे नहीं रहा है। तो as per the passport act उस पर्सन के ऊपर जो है कंप्लेंट रजिस्टर हो सकता है, क्योंकि वो आपका प्रॉपर्टी है, आपका जो passport है, और कोई अगर इसको रख के आप क्लेम करता है तो ये उसके लिए एक क्रिमिनल ऑफेंस के द्वारा इसको माना जाता है। तो ये चीज़ आप याद रखिए। सेकंड चीज़ कि अगर आप वो पर्सन के नाम का कंप्लेंट नहीं करना चाहते हो, आपका बहुत क्लोज़ है या कोई ऐसा रीज़न है या कोई ऐसी चीज़ है उसके पास जिसकी वजह से आप उसे कंप्लेंट नहीं देना चाहते हो, तो आप एक चीज़ और कर सकते हो कि आप डायरेक्टली जो आपका passport है वो लॉस्ट में दिखा दो।
लॉस्ट में जब आप दिखाओगे तो सिर्फ इतना आपके पास में passport नंबर होना चाहिए, आपका passport का एक्सपायरी होना चाहिए। तो वो चीज़ अगर आपके पास में है तो आप आपके passport को लॉस्ट में दिखा दो और लॉस्ट में दिखाने के बाद में रीअप्लाई करना है। तीन हज़ार रुपये, साढ़े तीन हज़ार रुपये गवर्नमेंट का फ़ीस है, वो आपको भरना है और आप फिर से आपका जो passport है आपको मिल जाएगा। अब बहुत सारे जो लोग हैं जिनको एफआईआर करना होता है वो ऑनलाइन एफआईआर कर सकते हैं। अगर कोई पुलिस के पास नहीं जाना चाहता है तो ऑनलाइन एफआईआर भी चल जाता है, ऑनलाइन आप एफआईआर कर सकते हो। और अगर आपको ऑनलाइन एफआईआर बनाना नहीं आता है तो आप wow travels को भी कांटेक्ट कर सकते हो। अब मैंने एक और ऐसा फ्रॉड देखा था जहाँ पे एक पर्सन ने मेरे क्लाइंट को वीज़ा का प्रॉमिस किया, कनाडा का वीज़ा अप्लाई किया और कनाडा का ईटीए वीज़ा करके था। तो ये ईटीए वीज़ा जो है, इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल वीज़ा जो रहता है ये कनाडा के लिए, ये इंडिया के लिए नहीं है। ये सिर्फ कुछ ऐसे कंट्रीज़ है, सिलेक्टेड कंट्रीज़ है जिनके लिए वो अलाउड है, बट इंडिया के लिए ईटीए वीज़ा कनाडा का नहीं होता है। तो ऐसे बहुत सारे फ्रॉड है जो ईटीए वीज़ा अप्लाई करते हैं, वो वीज़ा का कुछ छः सौ सात सौ रुपये फ़ीस होता है ऑनलाइन, डॉलर्स में देखें तो दस डॉलर के आसपास वो रहता है। तो ये लोग आपका passport लेते हैं, वहाँ से वो अप्लाई करते हैं। ईटीए वीज़ा ऐसे ही नॉर्मली मिल जाता है क्योंकि वो जस्ट ऑनलाइन चीज़ है। तो ये लोग दूसरे passport का डिटेल्स दिखा के वो आपका ईटीए वीज़ा अप्लाई कर देते हैं और उसमें दिक्कत ये होती है कि वो वीज़ा आ भी जाता है। तो ऐसे बहुत सारे लोग वो वीज़ा देखते हैं और बोलते हैं हाँ हमारा आ गया है, फिर वो उनको ऑनलाइन वेरीफाई करने भी बोलते हैं कि आप ऑनलाइन वेरीफाई करो, और वो जब ऑनलाइन वेरीफाई करते हैं तो वो ऑनलाइन भी दिखता है। तो ऐसे टाइम पे ये लोग ट्रस्ट कर लेते हैं और पैसा ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है, ये फ्रॉड है। ये फ्रॉड वाली चीज़ें में आपको नहीं आना है, दिक्कत आएगी, पैसा जाएगा आपका और कुछ हासिल नहीं होगा। तो I hope आपको समझा है ये चीज़। इवन जो मैरिड और जो मतलब कोई और पर्सन ले लेता है, मैं तो agent की बात किया, तो और अगर कोई पर्सन भी आपका passport ले लेता है तो आपके पास में दो ऑप्शन रहते हैं, एक तो कंप्लेंट करो या फिर ऑनलाइन एफआईआर करके फिर से अप्लाई कर दो। कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं, कोई आपको सवाल नहीं पूछेगा। तो ये था मेरा कंप्लीट वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो इस वीडियो को। जिन जिन के साथ में फ्रॉड होने वाला है उनको बचाओ ये चीज़ों से। And thanks for watching this video. I will see you soon with my next video. Bye guys.